नमस्ते brothers and sister of India, you are most welcome at Gyan ka Adda YouTube channel. This side Manoj Dhindwal, you are watching very best YouTube channel. I hope you will get success shortly. आप सभी का हार्दिक स्वागत है आज की इस लाइव क्लास में। आगामी जो टीचर भर्ती परीक्षा है, चाहे REET, CTET, KVS, STET, UP TET, इनकी सभी की तैयारी करने वाले जितने भी जो मेरे साथी हैं, एक बार आपका दिल से स्वागत है। हमारे YouTube channel पर नियमित रूप से आपको साइकोलॉजी की क्लास मिलेंगी। आज की इस क्लास में आप एक बहुत अच्छा टॉपिक पढ़ेंगे साइकोलॉजी का, और टॉपिक है शिक्षण विधियां। हिंदी की शिक्षण विधियों के जो क्लास अपनी चल रही है, सीरीज चल रही है, उसमें ये सेकंड क्लास है। इस क्लास का जो स्टडी मटेरियल है वो मैं ऑलरेडी अपने जो टेलीग्राम है gyankaadda, उस पर मैं डाल चुका हूं, पोस्ट कर चुका हूं। आप वहां से ये पीडीएफ फाइल प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों, हिंदी शिक्षण जो विधियां हैं, ये अगर आप देखेंगे तो हिंदी शिक्षण विधियां बहुत मायने रखती हैं। पंद्रह नंबर, नंबर का ये क्वेश्चन पेपर में पंद्रह नंबर आते हैं और बहुत इजी टॉपिक होता है। यदि आप इसको ध्यान से देखेंगे, ध्यान से इसको पढ़ेंगे तो बहुत इजी टॉपिक है, आप कभी भी इसको भूलेंगे नहीं, रटने की आपको जरूरत नहीं पड़ेगी। जो भी चीजें जहां भी डिस्कशन होगा, जो भी चीजें समझानी होगी, मैं आपको बहुत अच्छी प्रकार से क्लियर आपको बताऊंगा। आगामी जो REET की परीक्षा की तैयारी आप कर रहे हैं या आपका कोई भी रिलेटिव आप REET की तैयारी कर रहे हैं या फिर ctet की तैयारी कर रहे हैं, तो उनके लिए क्लास वरदान सिद्ध होगी। दोस्तों, हिंदी शिक्षण विधियों में जो है ये भाषा शिक्षण का उपागम जो है, उसमें अभिकर्मित अनुदेशन उपागम, रेखीय, सांख्यिकीय और अवरोही अनुदेशन उपागम, उपागम के बारे में आज की इस क्लास में अपन पढ़ेंगे और बहुत ही अच्छा शानदार टॉपिक आपको आज इस लाइव क्लास में आपको पढ़ने को मिलेगा। बात करते हैं अभिकर्मित अनुदेशन उपागम क्या होता है। अभिकर्मित अनुदेशन उपागम के बारे में हम पढ़ें, उससे पहले हम देखेंगे कि अभिकर्मित अनुदेशन उपागम होता क्या है। दोस्तों, शिक्षा का उद्देश्य होता है कि बालक को ज्ञानात्मक, भावनात्मक और क्रियात्मक विकास करना। शिक्षा का उद्देश्य बालक का ज्ञानात्मक, भावनात्मक और क्रियात्मक विकास करना होता है। विकास और अभिवृद्धि के बारे में जो साइकोलॉजी की क्लास होगी उसमें मैं आपको बहुत अच्छी प्रकार से वो टॉपिक बताऊंगा कि विकास और अभिवृद्धि में क्या डिफरेंस होता है। क्योंकि शिक्षा का उद्देश्य होता है कि बालक का ज्ञानात्मक, भावनात्मक और क्रियात्मक तीनों साइड से बालक का विकास होना चाहिए। ज्ञानात्मक से मस्तिष्क, भावनात्मक से हृदय और क्रियात्मक से मांसपेशियों का विकास होता है। अभिकर्मित अनुदेशन विधि से भाषा में ज्ञानात्मक और क्रियात्मक विकास किया जा सकता है, भावनात्मक का नहीं, क्योंकि भावात्मक विकास जो है ये शिक्षक के वाचन द्वारा ही हो सकता है। भावनात्मक विकास की यदि हम बात करें तो ये शिक्षक के वाचक के द्वारा ही हो सकता है, क्योंकि जब शिक्षक जो है ये अगर टॉपिक को वाचन करेगा, उस क्लास में स्टूडेंट के सामने वाचन करके उसको बताएगा, तो उसी के माध्यम से बच्चे का भावनात्मक विकास हो सकता है।
भावात्मक का नहीं, क्योंकि भावात्मक का विकास शिक्षक के वाचक द्वारा ही हो सकता है। इस विधि से भाषा में भी काफ़ी सफलता प्राप्त की जा सकती है, क्योंकि जनसंख्या व ज्ञान के तीव्र गति से विकास के कारण छात्र पर शिक्षक द्वारा शिक्षक ध्यान देने में स्वयं को असमर्थ अनुभव कर रहा है। ऐसी स्थिति में अभिकर्मिक अनुदेशन की विधि जो है ये सफल रही है। क्यों? इसका रीजन क्या है? क्योंकि इसमें छात्र स्वयं ज्ञान अर्जित करता है, छात्र स्वयं सीखता है। आर एविल के अनुसार अभिकर्मिक अनुदेशन जो है ये केवल स्वाध्याय हेतु निर्मित पाठ्य पुस्तक ही नहीं, किंतु यह एक प्रशिक्षण प्रविधि भी है। अब हम बात करेंगे कि अभिकर्मिक अनुदेशन के सिद्धांत कौन-कौन से हो सकते हैं या अभिकर्मिक अनुदेशन के सिद्धांत कौन-कौन से होते हैं। अभिकर्मिक अनुदेशन के सिद्धांत की यदि मैं बात करूं तो इसमें क्या होगा कि छोटे-छोटे पदों का सिद्धांत होता है, छोटे-छोटे पदों का सिद्धांत होता है। अभिकर्मिक अनुदेशन सिद्धांत जो है ये क्रियाशीलता का सिद्धांत भी है, इसे हम क्रियाशीलता का सिद्धांत भी हम कह सकते हैं। प्रतिपुष्टि का सिद्धांत, स्वगति का सिद्धांत, तत्परता का सिद्धांत, पुनर्बलन का सिद्धांत। अधिगम के समय जो है ये छात्र उपरोक्त पांच क्रियाओं से गुजरते हैं। अधिगम जब होता है तो उस समय छात्र पांच क्रियाओं से गुजरते हैं। प्रथम चरण में छात्र फ्रेम को पढ़ता है, या फिर हम इसको इंडेक्स भी कह सकते हैं। प्रथम चरण में छात्र जो है ये फ्रेम को पढ़ता है। दूसरे चरण में फ्रेम का प्रत्युत्तर लिखता है। तीसरे चरण में प्रत्युत्तर की जांच कर प्रतिपुष्टि प्राप्त करता है और इसके बाद वह आगे बढ़ता है तथा अंत में वह अपने प्रत्युत्तरों के प्रतिवेदन का मूल्यांकन करता है। इसकी विशेषताएं क्या होती हैं देखिएगा। अभिकर्मिक अनुदेशन उपागम की क्या-क्या विशेषताएं होती हैं। अभिकर्मित अनुदेशन उपागम उपागम की विशेषताओं की दोस्तों मैं बात करूं तो इसमें विषय वस्तु को छोटे पदों में विभक्त कर शिक्षार्थी के समक्ष प्रस्तुत करना होता है। शिक्षार्थी को सीखने की प्रक्रिया में नियंत्रण सक्रिय रहना होता है। उसके साथ में शिक्षार्थी को किए गए कार्यों की तुरंत पुष्टि करनी होती है। विद्यार्थियों को स्वगति से अध्ययन करने के अवसर प्रदान किए जाते हैं। ये है इनकी विशेषताएं। उसके साथ में विद्यार्थियों का सतत मूल्यांकन भी किया जाता है अभिकर्मित अनुदेशन उपागम के द्वारा। ये हुआ इसकी विशेषताएं। हाँ बिल्कुल, रीट एग्जाम बहुत पास में है, आप निश्चिंत रहिएगा, टेंशन नहीं लेने का, बिल्कुल स्ट्रेस नहीं लेने का, बिल्कुल फ्री होकर तैयारी करने का। बिल्कुल अपने पास कंटेंट बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा मैटर है, आपको अलग-अलग बुक वगैरह परचेज करने की जरूरत नहीं है, बहुत ज़्यादा आपको कंटेंट तैयार करने की जरूरत नहीं है, बस ये क्लास आप नियमित रूप से अटेंड करते रहो, काम हो जाएगा।
बिल्कुल पंद्रह नंबर की साइकोलॉजी की साइकोलॉजी में ये जो सब्जेक्ट का जो पेपर आएगा उसमें आपको पंद्रह नंबर की ये मिल जाएगी आपको शिक्षण विधियाँ। तो इनमें से आपका काम हो जाएगा। ये जो क्लास होती है ये नियमित रूप से आप अटेंड कर लो, आपको अलग से कोई भी बुक परचेज करने की जरूरत नहीं है। इसी क्लास में से आएंगे जो भी शिक्षण विधियाँ आएंगी वो इस क्लास में से बाहर नहीं आएंगी, यहीं से आएगा सब कुछ मैटर। बस डिपेंड करेगा कि आप में से कौन-कौन स्टूडेंट उसको एडॉप्ट करते हैं, कौन-कौन स्टूडेंट जो है इसको बहुत अच्छी प्रकार से याद कर सकते हैं। रटने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, स्ट्रेस बिल्कुल भी नहीं लेना है, बिल्कुल फ्री होके तैयारी करनी है। बहुत अच्छा समय है तैयारी करने का, बहुत समय है अपने पास अभी, और एक प्लानिंग के साथ तैयारी कीजिएगा, टाइम टेबल के साथ तैयारी करो। चलो आगे चलो भैया, अभिकर्मित अनुदेशन के प्रकार देखिए कि अभी अभिकर्मित अनुदेशन के प्रकार कौन-कौन से होते हैं। रेखीय अथवा बाह्य अभिकर्मक, सांख्यिकीय या आंतरिक अभिकर्मक, अवरोही श्रृंखला अथवा मैथमेटिक्स अभिकर्मक। सबसे पहले हम बात करेंगे रेखीय अथवा बाह्य अभिकर्मक। रेखीय या बाह्य अभिकर्मक क्या होता है? सबसे पहले हम बात करेंगे कि रेखीय अथवा बाह्य अभिकर्मक का प्रतिपादन किसने किया, किसने इस सिद्धांत को दिया। तो रेखीय तथा बाह्य अभिकर्मक जो है इसका प्रतिपादन हार्वर्ड विश्वविद्यालय, हार्वर्ड विश्वविद्यालय कहाँ है? अमेरिका में। उसके एक प्रोफेसर थे बी एफ स्किनर ने किया। उन्होंने सन उन्नीस सौ चौवन में अधिगम के क्रिया प्रस्तुत अनुबंध सिद्धांत का विकास किया। इस सिद्धांत के बारे में मैं आपको बहुत अच्छी प्रकार से समझाऊंगा। जो साइकोलॉजी वाला जो अपना टॉपिक होता है उसमें ये एक मेरी आप ही क्लास अटेंड कर सकते हैं। रेखीय अथवा बाह्य अभिकर्मक जो है इसका प्रतिपादन हार्वर्ड विश्वविद्यालय अमेरिका के प्रोफेसर बी एफ स्किनर ने किया। इन्होंने सन उन्नीस सौ चौवन में अधिगम के क्रिया प्रस्तुत अनुबंध सिद्धांत का विकास किया। इसमें अधिगम की तत्परता को अनुक्रिया सभी के लिए एक समान होती है। प्रतिभाशाली बालकों को किसी भी प्रकार की छूट नहीं दी जाती। प्रत्येक शिक्षार्थी को समान मार्ग से गुजरना पड़ता है, चाहे वह सामान्य बुद्धि, मंद बुद्धि या तीव्र बुद्धि हो। यानी कि चाहे वो सामान्य बुद्धि का हो, मंद बुद्धि का हो या फिर वो तीव्र बुद्धि का हो, सभी को एक ही प्रोसेस से गुजरना होता है। किसी को कोई छूट नहीं दी जाती है, कोई कोटा नहीं दिया जाता है, कोई रिजर्वेशन नहीं दिया जाता है। कहने का मतलब जिसमें है दम वो बढ़ेगा आगे। सभी को समान रूप में पदक्रम के अनुसार बढ़ना होता है। विद्यार्थियों को अनुक्रिया की रचना करनी होती है। अनुक्रिया की रचना करते समय शिक्षार्थी जो है ये बाह्य व्यवहार और आंतरिक व्यवहार कर सकते हैं। रेखीय अभिक्रम में बाह्य क्रिया का बाहुल्य होता है, अतः इसे बाह्य अभिकर्मक भी कहते हैं। आप चाहें तो इसको नोट कर लो या इसका स्क्रीनशॉट ले लो।
रेखीय अभिक्रम में बाह्य क्रिया का बाहुल्य होता है, इसीलिए इसे बाह्य अभिकर्मक भी कहते हैं। अब इसकी कार्यविधि देखिए। इसमें उद्दीपन अनुक्रिया की एक रेखा या श्रृंखला बन जाती है। रेखीय अभिक्रम में निम्नलिखित बातों पर विशेष ध्यान दिया जाता है। नंबर एक, विषय वस्तु का एक छोटा सा अंश एक बार में प्रस्तुत किया जाता है। याद रखना, विषय वस्तु का एक छोटा सा अंश एक बार में प्रस्तुत किया जाता है। शिक्षार्थी एक समय में अनुक्रिया करता है, उसकी अनुक्रिया से उत्तर स्वयं निर्मित होता है। शिक्षार्थी अपनी अनुक्रिया का मिलान सही उत्तर से करता है। सही उत्तर आने पर आगे उसे कार्य करने के लिए दिया जाता है और इस संबंध में शिक्षार्थी को निर्देश दिया जाता है। सारांश के रूप में यदि मैं कहूं आपको, तो सारांश रूप में हम कह सकते हैं कि रेखीय अभिक्रम अभिक्रम में विषय वस्तु को श्रृंखला में इस तरह प्रस्तुत करते हैं कि त्रुटि दर बहुत कम हो जाए। रेखीय अभिक्रमित अनुदेशन सामग्री की विशेषताएं देखिए कि रेखीय अभिक्रमित अनुदेशन सामग्री की क्या-क्या विशेषताएं हो सकती हैं। इस प्रकार की अभिक्रमित सामग्री में निम्नलिखित विशेषताएं होती हैं। बिना शिक्षक की उपस्थिति के सामग्री या यंत्र छात्र को बोलकर निर्देशित करता है। एक बार में एक व्यक्ति अधिगम प्राप्त करता है। यंत्र द्वारा अधिगम हेतु सामग्री थोड़ी मात्रा में प्रस्तुत की जाती है। चलिए दोस्तों बात कर ले हैं हैं gyankaadda की। gyankaadda यूट्यूब चैनल और मोबाइल ऐप पर आप नियमित रूप से बने रहें। राजस्थान का सबसे बेहतरीन स्टडी पॉइंट है gyankaadda. आप इसको लाइक और शेयर जरूर करें। लाइक नहीं किया है तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके घंटी वाले निशान पर क्लिक अवश्य कर लो, जिससे हर एक नोटिफिकेशन आप पर आप तक पहुंच पाए। और एक बार अपने सभी दोस्तों के साथ भी शेयर कर दो। मेरा प्रयास है कि हर एक बच्चे को निःशुल्क शिक्षा मिले, हर गांव ढाणी घर में फ्री ऑनलाइन क्लासें होनी चाहिए। आप भी मेरी इस मुहिम का हिस्सा हो सकते हैं। नीचे दिए हुए नंबर से कांटेक्ट करके आप हमारी टीम का हिस्सा हो सकते हैं, क्योंकि छोटे पदों को द्वारा सीखने की प्रक्रिया अधिक अच्छी होती है तथा गलतियों से भी अधिक बचा जा सकता है। अध्ययन की विषय वस्तु पूर्ण रूपेण निर्देशित और क्रमबद्ध होती है। आप इनको नोट करते जाओ साथ के साथ या नोट्स बनाते जाओ। अगर आप नोट्स नहीं बनाते बनाना चाहते हैं तो पीडीएफ फाइल आपको उपलब्ध करवा दी है मैंने टेलीग्राम पे। आप ये जो नंबर है व्हाट्सअप वाला, इस पे व्हाट्सअप करके भी ये पीडीएफ फाइल प्राप्त कर सकते हैं। प्रत्येक छात्र अपनी क्षमता के अनुसार प्रगति करता है।
छात्रों के उत्तर देने के शीघ्र बाद ही जांचे जांचे जाते हैं। वह छात्र उन उत्तरों से अवगत होकर सही होने की दशा में पूर्ण बलन प्राप्त करता है तथा गलत होने की दिशा में अपनी गलती का कारण ज्ञात करता है। वह पश्चात पश्चाताप सही उत्तर प्राप्त करने की ओर अग्रसर होता है। इस प्रकार के अध्ययन में छात्र स्वयं उत्तरों का निर्माण करता है और इसमें शिक्षण सामग्री का निर्माण तथा प्रस्तुतिकरण इस तरह होता है कि गलती करने की संभावना जो है ये बिल्कुल शून्य हो जाती है, गलती होने की संभावना रहती ही नहीं है। सेकंड नंबर पर अपना आता है सांख्यिकीय या आंतरिक अभिकर्मक किसे कहते हैं। बहुत अच्छी प्रकार से डिटेल से समझेंगे आप कि सांख्यिकीय या आंतरिक अभिकर्मक क्या होता है। नॉर्मन ए ब्राउंडर ने 1960 में सांख्यिकीय अभिकर्मक का विकास किया। सांख्यिकीय अभिकर्म में शिक्षार्थी की कमजोरियों, कठिनाइयों और त्रुटियों अर्थात छात्र द्वारा की गई गलतियों को ध्यान में रखकर पदों का निर्माण किया जाता है। इन पदों में विषय वस्तु का अंश कुछ ज्यादा होता है। इसमें शिक्षार्थी एक पद पढ़ता है तथा बाद में बहुविकल्प प्रश्नों को हल करता है। तीन चार प्रश्नों में एक ही सही उत्तर होता है। सही उत्तर आने पर ही शिक्षार्थी अगले पद की तरफ बढ़ सकता है। यदि वह गलत उत्तर देता है तो उसे उपचारात्मक निर्देश प्राप्त होते हैं और उससे पहले वाले पद के लिए ही उसे वापस जाना होता है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि सांख्यिकीय अभिकर्म संचार प्रक्रिया पर आधारित होती है। इस प्रकार की अध्ययन विधि को क्राउडर अभिकर्मित अध्ययन विधि भी कहते हैं। इस अभिकर्मित अध्ययन का आधार सीखने का कोई सिद्धांत न होकर केवल विषय वस्तु के प्रस्तुतिकरण की तक, तकनीक है। प्रभावशाली शिक्षण के विभिन्न सिद्धांतों का प्रयोग करके ज़्यादा उपयोगी और असरकार बनाने का प्रयास होता है। इसकी कार्यविधि देखिएगा। विषय वस्तु का एक अंश प्रस्तुत किया जाए। विषय वस्तु से संबंधित प्रश्न पूछा जाता है जो कि बहुवैकल्पिक होता है। प्रत्येक विकल्प के साथ प्रश्न की संख्या भी दी होती है कि कौन सा विकल्प किस प्रश्न पर दिया हुआ है। जैसे निर्देश के रूप में देखिए, विद्यार्थी यदि गलत उत्तर वाले विकल्प को चुनता है तो उस प्रश्न पर जाने पर उसे उत्तर के गलत होने का कारण भी बता दिया जाता है कि ये जो आपने उत्तर दिया है ये इसका गलत रीजन, गलत आंसर किस वजह से आया है। जिस प्रश्न पर मुख्य पद होता है उसे गृह पृष्ठ कहते हैं। इस प्रकार के अनुदेशन में उत्तर सांख्य रूप से स्पष्ट किया जाता है और अगला पद भी अलग पृष्ठ पर होता है, इसलिए इसे सांख्यिकीय अभिकर्मिक अनुदेशन कहते हैं। सांख्यिकीय अभिकर्म की विशेषताएं देखिए, क्या क्या विशेषताएं होती हैं। सांख्यिकीय अभिकर्मक की विशेषताएं देखिए। सांख्यिकीय प्रकार में रेखीय प्रकार की अपेक्षा प्रत्येक फ्रेम में शिक्षण सामग्री की मात्रा अधिक होती है। प्रत्येक छात्र को अपनी अक्षमता अंतिम व्यवहार तक पहुंचाने की छूट होती है। छात्र को अपने अनुसार अनुक्रिया करने की छूट होती है। गलत उत्तर आने पर उपचारात्मक निर्देश छात्रों को दिए जाते हैं। इसमें तुरंत छात्र अपना अनुक्रिया और उत्तर का मिलान करता है।
जिससे तुरंत पृष्ठ पोषण प्राप्त होता रहता है। छात्र की अनुक्रिया गलत होने पर उसे भूल सुधारा जाता है तथा गलती दूर करने का प्रयास किया जाता है और वह जब तक अगले फ्रेम पर नहीं पहुंचता तब तक कि पिछले फ्रेम के प्रश्न का उत्तर सही नहीं होता। इस विधि की यदि हम बात करें तो इस विधि में बहुवैकल्पिक उत्तरों के साथ प्रश्न छात्र के समक्ष प्रस्तुत किए जाते हैं। इसके साथ में दोस्तों इस विधि में छात्र की पुष्टि करने की कुछ संभावनाएं रहती हैं। संभावित त्रुटियों के आधार पर शिक्षण सामग्री का निर्माण किया जाता है। छात्रों की त्रुटियों और गलतियों को देख पदों का निर्माण उनके अनुसार करना होता है। विषय वस्तु की ज़्यादा मात्रा होती है। शिक्षार्थी को हल किए गए बहुवैकल्पिक प्रश्नों को दिया जाना होता है। अब बात करेंगे अवरोही अभिकर्मित अनुदेशन क्या होता है। अवरोही अभिकर्मित अनुदेशन जो है, इस अभिक्रम का वास्तविक उद्देश्य यही होता है कि बालक विषय वस्तु पर पूर्ण अधिकार प्राप्त कर ले। सबसे पहले इसका प्रयोग यूएसए में हिंदी विशेषकों के हल के निर्माण के लिए किया गया। इस अभिक्रम का विकास जो है ये थॉमस एफ गिलबर्ट ने उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में किया। इन्होंने मैथमेटिक्स पत्रिका का प्रकाशन किया। यह शब्द जो है ये यूनानी भाषा के मेथिन से व्युत्पन्न हुआ है, जिसका अर्थ होता है सीखना। क्या अर्थ होता है इसका? सीखना। आप भी gyankaadda पर सीख रहे हैं ना? बहुत अच्छी प्रकार से सीख रहे हैं। बिल्कुल। मेरा प्रयास है कि हर एक बच्चे को निःशुल्क शिक्षा हर गांव ढाणी में फ्री ऑनलाइन क्लासें हों। हमारे चैनल पर R S, R P S, REET, L D C, police पटवार, police S I, second grade, first grade सभी एग्जाम की तैयारी के लिए बहुत अच्छा कंटेंट आपको नियमित रूप से आपको मिलेगा। अब बात करते हैं अवरोही अभिकर्मित अनुदेशन की विशेषताएं क्या होती हैं। इसमें कार्य करने की पूर्णता के पश्चात ही पूर्ण बलन प्राप्त होता है। छात्र द्वारा प्रदर्शन, अनुबोध और अनुक्रिया के आधार पर शिक्षण सामग्री पर पूर्ण अधिकार प्राप्त किया जाता है। इसके शिक्षण नीति में अपेक्षाकृत लचीलापन होता है। पाठ्य पुस्तक को छोटे-छोटे पदों में प्रस्तुत करना, कार्य पूरा होने पर पूर्ण बलन का प्राप्त होना, यह विधि प्रारंभिक व्यवहार के आधार पर शिक्षण सामग्री पर पूर्ण अधिकार प्रदान करती है। शिक्षण सामग्री को छोटे-छोटे पदों फ्रेम में प्रस्तुत किया जाता है और यह विधि विभिन्न कौशलों के स्थानांतरण हेतु अधिक उपयुक्त है। विषय वस्तु पर बालक को पूर्ण अधिकार प्रदान होता है। इस अभिक्रम के प्रदर्शन में अनुबोधन और अनुक्रिया के आधार पर विषय वस्तु पर वास्तविक प्राप्त होता है, समावित्व प्राप्त होता है। शिक्षण की अनुपस्थिति में ही पाठ्यक्रम पर समावित्व प्राप्त होता है। तथ्यों का सार्थक और वेद होना, अधिगम में समय विशिष्ट श्रृंखलाओं का प्रयोग किया जाना, विभेदनीकरण और सामान्यीकरण जैसे नियमों का पालन कौशलों में शिक्षण प्रशिक्षण के लिए उपयोगी होता है। अब बात करते हैं कंप्यूटर आधारित अभिकर्मिक। कंप्यूटर आधारित अनुदेशन में तीनों प्रकार के अनुदेशन का उपयोग किया जाता है किया जाता है। इसमें क्या होता है कि अधिगमकर्ता कंप्यूटर में वांछित अनुदेशों के आधार पर तैयार पैकेज जैसे हिंदी या अन्य विषयों के विभिन्न प्रकरणों पर कंप्यूटर द्वारा तैयार प्रोग्राम को स्वयं कंप्यूटर में लोड करता है और उसे प्रारंभ कर किसी प्रकरण में एक एक पद को पढ़कर उसे लिखने और प्रश्नों की क्रिया रूप से चलता रहता है। तो ये था दोस्तों, आपने पढ़ा अभिक्रमिक अनुदेशन भाषा शिक्षण के उपागम के बारे में। कल इसी समय हमारे चैनल पर ये क्लास होगी, आप तब तक नियमित रूप से हमारे साथ बने रहिएगा। चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलें। उसके साथ में आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। आपको फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर पर आपको मनोज धींधवाल के नाम से आईडी मिलेगी। नीचे दिए हुए लोगों को फॉलो करते ही आप देखते हुए ही आप फॉलो करें। Thank you so much, take care. I hope आपको ये टॉपिक बहुत अच्छा लगा होगा। अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा। फिर मिलते हैं, तब तक के लिए थैंक यू, जय हिंद।